Hey friends, we are going to check कि आपके बारे में वो क्या सोचते हैं, मींस आप उन्हें कैसे इंसान लगते हैं। रीडिंग फ्रेंड्स timeless है, जनरल है, कलेक्टिव है। Without much further ado let's get started. Please universe बताएं मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स के प्यारे प्यारे पार्टनर्स क्या सोचते हैं उनके बारे में, उन्हें क्या लगता है कि मेरे व्यूअर्स एक कैसे इंसान हैं। ओम साई राम। तो ये कुछ कार्ड्स हमारे पास आ गए हैं, लेट्स चेक। आपके पर्सन को ना आपका बात करने का तरीका बहुत पसंद आता है। बाय हार्ट उन्हें लगता है कि आप बहुत ही प्यार से बात करते हैं, आपकी जो वॉइस है वो काफ़ी अट्रैक्टेड है, काफ़ी अट्रैक्ट करती है उन्हें आपकी तरफ, एंड आपकी प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें उन्हें बहुत अच्छी लगती हैं। आपके पर्सन को बाय हार्ट लगता है कि आप बहुत हार्ड वर्किंग हैं। आप इतने हार्ड वर्किंग हैं कि अगर एक, एक बार आप किसी काम को ठान लें तो नो मैटर वो कितना डिफ़िकल्ट है, लेकिन आप गिव अप नहीं करोगे, उसके लिए एफर्ट्स लगाते रहोगे। एंड लेट्स चेक कि क्या सोचते हैं। आप काफ़ी you know करियर ओरिएंटेड भी हैं, चाहे आप बॉयज़ हैं चाहे आप गर्ल्स हैं। आपके पर्सन को लगता है कि ये पर्सनालिटी तो ऐसी है जो एक करियर से कभी सेटिस्फाई हो ही नहीं सकती या हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि आपको हमेशा प्रोग्रेस चाहिए, कुछ नया सीखना है, कुछ नया सिखाना है, लाइफ में आगे बढ़ना है और करियर को बहुत ही बेटर करना है। वैसी वाइब्रेशंस यहाँ पर आ रही हैं। वाओ, अमेजिंग। आप में से कई लोग बिजनेस बहुत अच्छा हैंडल करते हैं, जिसको देखकर आपके पर्सन ना बहुत ज़्यादा आपसे इम्प्रेस्ड हैं। और वहीं आप में से बहुत सारे लोग स्पिरिचुअल वर्कर बहुत अच्छे हैं, जिसकी वजह से आपके पर्सन को लगता है कि आप बहुत ही नेक दिल और काइंड हार्टेड इंसान हैं। आप में से कई लोगों के लिए ये ज़रूर नज़र आता है कि आपको ना अन्याय बिल्कुल पसंद नहीं है, चाहे वो आपके साथ हो या फिर किसी और के साथ, आप उन चीज़ों को सह नहीं सकते और किसी को भी इंसाफ दिलाने के लिए आप अपना बेस्ट परफॉर्म करोगे। वैसी वाइब्रेशंस भी यहाँ पर आ रही हैं फ्रेंड्स कि आप में से कई लोग ना लीगल मैटर्स को डील करते हैं एंड वहाँ पर अपना रोल काफ़ी परफेक्टली निभा रहे हैं। यहाँ पर friends Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sag, Libra energies काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं एंड कुछ लोगों के लिए जेमिनाई एंड एक्वेरियस भी। Seven sixteen twenty five, eight seventeen twenty six, four twenty two, thirteen thirty one, two eleven twenty nine and twenty आप में से बहुत सारे लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नंबर्स या फिर इंपॉर्टेंट डेट्स हो सकती हैं। मैं स्ट्रांगली फ्रेंड्स यहाँ पर देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन की नज़र में आपका जो चेहरा है वो बहुत ही ब्यूटीफुल है, परफेक्ट है, सिवाय कुछ चीज़ों के। जहाँ इतना सारा परफेक्शन है वहाँ वहाँ पर आपके पर्सन को थोड़ा सा ऐसा लगता है कि आप जिद्दी हैं, आप स्टबर्न हैं, अगर किसी चीज़ पर आप अड़ जाते हैं तो आप अड़ जाते हैं, ठीक है, थोड़ी सी वैसी वाइब्रेशंस आ रही हैं। मैं यहाँ पर ये भी फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन को ये भी लगता है कि आप ना कंजर्वेटिव हैं, काफ़ी कंजर्वेटिव हैं काफ़ी, आप अपने मन के बातों को खुलकर एक्सप्रेस नहीं कर पाते समटाइम, और मैक्सिमम या फिर ज़्यादा लोगों से बहुत जल्दी मिक्सअप नहीं हो पाते, वैसी वाइब्रेशंस भी यहाँ पर आ रही हैं। आप में से कुछ लोगों के पर्सन को ये भी लगता है कि आप में से कई लोग बहुत ही इमेच्योर हैं, नादान हैं, चीज़ों को, सिचुएशन को, थिंग्स को नहीं समझ पाते या नहीं समझ सकते, या फिर you know जिद, कोई ना कोई जिद पकड़ के बैठ जाते हैं, कुछ हालातों को अंडरस्टैंड नहीं कर पाते, वैसी वाइब्रेशंस भी यहाँ पर आ रही हैं। ओवरऑल energies बहुत ब्यूटीफुल है सिवाय कुछ थिंग्स के। एंड वहीं कुछ लोगों के पर्सन को ये भी लगता है कि आप और लोगों की बातों का मैनिपुलेशन का, ठीक है, ऐसी बातों का जो बहुत ही अच्छे ढंग से की जाती हैं लेकिन रियलिटी में आप लोगों के फेवर में नहीं होती हैं, आप उनका बहुत जल्दी विश्वास कर लेते हैं और बाद में उनके you know धोखे का शिकार बनते हैं, जिसकी वजह से आपके पर्सन को लगता है कि आपको ना थोड़ा सा मैच्योरली एवरी सिचुएशन को डील करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा प्रैक्टिकल बनने की ज़रूरत है और थोड़ा सा अथॉरिटेटिव बनने की भी नीड है। तो ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए रीडिंग। I don't know कितने लोगों से कितनी रेजोनेट कर रही है, अगर आपसे कर रही है तो please do like, share and comment. Thank you so much for watching. Have a lovely day. May God bless you.